हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ ग्यानेन सिंग सिबो और आप देख रहे हैं A2Jet Concept तो दोस्तों आज की वीडियो में आप सबी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चौकलेट बिजनस के बारे में यानि अगर आप एक छोटी दुकान खोलते हैं अपने गाउं में, कस्बे में, बजार में कहीं पे भी अगर आप दुकान खोलते हैं या फिर खोलने के लिए सोच रहे हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि चौकलेट बेच के आप कितना कमा सकते हैं चोटी जो एक रुपए की चॉकलेट होती हैं उसको बेच के आप कितनी मार्जिन कर सकते हैं दोस्तों अगर आप इस बिजनस को खोलना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा जहां पे आप स्कूल होगा अगर इसकूल के पास में आप ये बिजनस सुरू करते हैं क्योंकि आप चॉकलेट के साथ ऐसा नहीं है कि सिरफ अगर आप सौब खोलेंगे तो सिर्फ चॉकलेट बेचेंगे चॉकलेट का मतलब ये हो गया कि अगर आप का पुस्तक भंडार है किसी स्कूल के पास में तो वहां पे भी आप चॉकलेट बेच सकते हैं बहुत सारी चीज़े होती हैं लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि चॉकलेट को बेश के आप कितनी मार्जिन कर सकते हैं सिर्फ इस लाइफ प्रूप के साथ मैं अब प्रूप भी दिखाऊंगा कि कितने पैसे का चॉकलेट है और कितने का आपको मार्जिन हो होता है तो वीडियो लाश तक देखिएगा ठीक है दोस्तों तो सबसे ज्यादा यह बिजनस चलता कहां है उस पर हम बात कर लेते हैं कुछ देर तो सबसे ज्यादा बिजनस यह चलता है जहां पे बच्चे रुकते हैं यानि स्कूल हो गया या आपका कोई ऐसा मार्केट है घरेलू जहां पे आप ज़्यादा भीड लगती है बच्चों की यानि कि कुल मिला जुला के जहां पे बच्चे ज़्यादा आते हैं वहां पे अगर यह बिजनस आप सुरू करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मार्जिन और बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है ठ ठीक है आप वहाँ पर चॉकलेट रखते हैं क्योंकि चॉकलेट सबसे ज़्यादा बच्चे पसंद करते हैं ठीक है तो यार आप वहाँ पर अगर चॉकलेट बेजते हैं तो बहुत अच्छी मार्जिन मिलती है तो आज आपको मैं दिखाऊंगा साथे पंद्रोसो के चॉकलेट तो कि साथे पंद्रोसो रुपे लगा के आप 12,000 चॉकलेट आपको मिलता है 12,000 की ब mods है की बराइटी आपको मिल जाती है उन 12,000 को अगर आप बेजते हैं यार शाथे वीडियो लाश्ट तक जरूर देखेगा देख सकते हैं कि आपके सामने 15 जार चॉकलेट आपके सामने बारह जार आपके सामने इन 12 बारह बराइटी बारहो अलग-अलग टेस्ट में हैं तो इनकी जो पूरी कीमत होती है वो है 1550 रुप ए किस-kis price में आपको पढ़ेगा ये चीज आप ध्यान से समझेगे जैसे देख सकते हैं दो ये और दो इसके नीचे और एक ये यानि यहां से ये पांचो आपको पढ़ता है 100 रुपे और हर पीस में आपको 160 पीस है यानि कि 100 रुपे में आपको पढ़ता है पांचो जार 100 रुपे में पढ़ता है 160 पीस होते हैं यानि कि आपको 60 रुपे मार्जिन मिलने वाली यानि सिर्फ 1, 2, 3, 4, 5 को अगर आप बैसते हैं तो लगभग आप कितना कमाते हैं 300 रुपे 300 रुपए आपको इन पाचों में मिल जाता है ठीक है बात करें इसका तो यह पारले का Eclir है इसमें आपको दोस्तो 15 रुपए की Margin मिलती है वही कच्चा आम की बात करें तो इसमें भी आपको 15 रुपए Margin मिलती है पूरा बैचने के बात 135 रुपए का पड़ता है और 150 रुपए होता है इसमें 15 units free है यानि 7.5 रुपए का free है तो free की बात मैं नहीं कर रहा हूँ चलो अगर इसको कर भी लेते हैं कोई बात नहीं ये भी तो margin में जुड़ेगा तो यार इसके बात करें Wix की तो Wix में भी आपको 50 रुपए की margin हो जाती 150 रुपए का Wix कजार आता है 200 पीस होते हैं जिसमें से 5 पीस खरी भी है उसको ले के यानि 50 रुपए कुल मिला जुला के आपको मिल जाता है वहीं बात करें Mentos की तो दोस्तों 175 रुपए का आता है और 190 पीस होते हैं यानि मातर 15 रुपए margin आपको मिलने वाली है लेकिन ये चाकले बहुत ज़्यादा बिखते हैं वहीं बात करें Central Fresh की तो ये आर 190 रुपए में आपको पढ़ता है और 210 पीस होते हैं यानि 20 रुपए की margin आपको मिल जाती है वहीं बात करें Central Fruit की तो ये आपको 165 रुपए में पढ़ता है 186 पीस होता है यानि कि आपको 21 रुपए की margin इसमें भी मिल जाती है वहीं सबसे नीचे आप देख सकते हैं ये वाला जो है ये एकलियर है और ये 50 पैसे वाली है और इसकी बात करें तो ये आपको 100 रुपए में पढ़ जाता है 1500 का माल लाता है यानि कि 50 रुपए आपको बच जाते हैं ठीक है इसमें 50 पैसे और एक रुपए वाली दोरो चॉकलेट है जिसमें से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 ऐसे जार हैं जो एक रुपए में बिखते हैं और 50 पैसे में 1, 2, 3 मातर तीन जार ऐसे हैं जो 50 पैसे में बिखते हैं यानि कुल मिला जुला कि ये जो आपको पड़ेगा वो पड़ेगा 1550 रुपए में ध्यान से समझेगा 1500 रुपए में आपको बार है जार चाकलेट बार है अलग अलग बराइटी के मिल जाते हैं जिसमें से कुछ लोकल हैं कुछ ब्रांड भी हैं ठीक है अब यार इसको कुल मिला जुला कि जो मैंने आपको मार्जिन बताई है इसमें यानि 1500 रुपए लगा के आप 500 रुपए की मार्जिन कर सकते हैं नेट 500 रुपए ठीक है आप इसको कल्कुलेट करेंगे तो आपको नेट 500 रुपए की मार्जिन आपको मिल जाती है 1500 रुपए लगा के यानि कि आप सोच सकते हैं और वहीं अगर बात करें सिर्फ इन पांचों की जो कि ये देख सकते हैं इधर दो नीचे और ये पांच ये और ये एक एकदम लाश्ट में जो है सिर्फ इन 6000 की बात करें तो इसमें आप अकेले आप लगबश 3500 रुपए की मार्जिन कर लेते हैं यानि इन 6000 को बेच के 3500 करते हैं वहीं इन एक दो तीन चार पांच इन 5000 को बेचते हैं तो इसमें आप कितनी मार्जिन करते हैं 1500 रुपए यानि कि 3500 ये 6000 में और यही 6000 में आप मार्जिन करते हैं 1500 रुपए यानि टोटल मार्जिन आपकी हो गई 500 रुपए फिर भी बहुत ज़्यादा मार्जिन है दोस्त साड़े पंद्रा सो रुपए लगा के आप 500 की मार्जिन करते हैं ये है चाकुलेट का बुजनस ठीक है अब आपकी सेल के उपर है कि ये चाकुलेट आपके इतने दिन में बेश देते हैं कि आपके इतने चाकुलेट एक दिन में बेश देते हैं दोस्तों बहुत जादा वहीं दोस्तों अगर margin की बात करें तो 30-35% की margin आपको मिल जाती ए चौकलेट में अगर आप local chocolate की बात करें वहीं brand की बात करें तो 10-12% की margin आपको brand chocolate में मिल जाती है ठीक है तो un-owverage अगर बात करें तो लगबक 30% का margin निकल के आ जाता है अन ब्रांड और ब्रांड दोनों अगर आप ले के चलते हैं तो 30% चॉकलेट में मान सकते हैं कि 25 से 30% आपको तो 100% स्योर है कि मारजिन आपको मिल ली है तो अगर आपके सेल अच्छी है तो दोस्तों चॉकलेट में आप बहुत चादा कमा सकते हैं वहीं अगर जैसे मैंने पहले भी कहा कि सिर्फ और सिर्फ किसी सॉप पे चॉकलेट नहीं बिखती है सॉप पे बहुत सारी चीज़ें बिखती हैं ठीक है लेकिन आज की वीडियो उन लोगों को दिखाना तो जो जानना चाते हैं कि इन सारी जो 50 वैसे एक रुपे कि जो हम चॉकलेट खाते हैं या बेस्ते हैं इसमें कितनी मार्जिन हो सकती तो उनके लिए वीडियो था जो नए दुकान खोलना चाते हैं और जानना चाते थे कि चॉकलेट में कितनी मार्जिन हो सकती है उनके लिए ये वीडियो इस्पेसल रूप से बनाया गया है ठीक है दोस्तों तो यार अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें ठीक है अगर आप नए है यार तो चैनल को सब्सक्राइब करें ठीक है दोस्तों तो यार वीडियो बनाने में कभी समय लगता है उमीद है यार अच्छे से समझा पाया हूँगा मैं आपको ठीक है तो यार फिर मिलेंगे हम अगली वीडियो में कुछ अलग टॉपिक के साथ ठीक है और हमारे चैनल पे एक चीज और मैं कहना चाता हूँ कि चैनल पे बहुत सारी बीडियो अप्लोड है चॉकलेट को लेके किराना बिजनस को लेके पारले, बिटानिया, प्रिया गोल्ड बिस्किट के हुलसे प्राइज रिटेल प्राइज कैसे आप घुटके का बिजनस करें कितनी लागत लगा के आप बिजनस कर सकते हैं कम पूजी में कैसे आप बिजनस कर सकते हैं सारे चीजों पे मैंने वीडियो अल्रेडी बना के चैनल पे अपलोड किये है तो यार वन बाई वीडियो करके आप जाने ठीक है हर वीडियो आपको मिल जाएगा चैनल पे 300 से ज़्यादा वीडियो अपलोड है यार तो चैनल पे जाएए एक एक वीडियो देखें अपने नालेज को इंप्रूब करें ठीक है अगर आप एक नए है और आप दुकान खोलना चाहते हैं किसी भी तरीके के जो अभी तक मैंने बताई तो आपके लिए वीडियो बहुत ही लापकारी होने वाली है